नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग gk यानी सामान्य ज्ञान, इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर पास में जो घंटे का निशान है उसे भी ऑन कर दें, ठीक है। और आप इन 50 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित अधिवेशन में से किस एक की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने सर्वप्रथम की थी? तो देखिए जवाहरलाल नेहरू ने सबसे पहले जो है ये लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस की अध्यक्षता की थी, ठीक है। इसके अलावा यदि हम बात करें कोलकाता अधिवेशन उन्नीस सौ अट्ठाईस, तो इसकी अध्यक्षता जो है मोतीलाल नेहरू ने की थी। कानपुर अधिवेशन उन्नीस सौ पच्चीस, इसकी अध्यक्षता जो है सरोजिनी नायडू ने की थी और सरोजिनी नायडू जो कि प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष बनी थी। और बेलगांव अधिवेशन उन्नीस सौ चौबीस की बात करें तो इसकी अध्यक्षता जो है महात्मा गांधी जी ने किया था, ठीक है। आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर टू है, नीति आयोग के सीईओ का कार्यकाल जून दो हज़ार बाईस तक एक वर्ष तक बढ़ाया गया, इनका नाम क्या है? तो देखिए इनका नाम है अमिताभ कांत, ठीक है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। इनका कार्यकाल जो है और एक साल बढ़ाया गया है, ठीक है, जून दो हज़ार बाईस तक आपको याद रखना है। बात करें नीति आयोग, तो देखें नीति आयोग की स्थापना जो है जनवरी दो हज़ार पंद्रह में योजना आयोग के स्थान पर किया गया था। नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? पदेन अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री, ठीक है। और अभी वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है? श्री नरेंद्र मोदी जी, आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, मुसलमानों के लिए एक पृथक देश की प्रथम बार एक निश्चित अभिव्यक्ति कहाँ हुई थी? मुसलमानों के लिए एक पृथक देश की प्रथम बार एक निश्चित अभिव्यक्ति कहाँ हुई थी? तो ये हुई थी उन्नीस सौ तीस के मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन के इकबाल के अध्यक्षीय भाषण में हुई थी, ठीक है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर चार है, न्यूक्लियर त्रिज्या को अभिव्यक्त करने के लिए सबसे उपयुक्त यूनिट कौन मतलब क्या है? तो सबसे उपयुक्त यूनिट है एंगास्ट्रम, ठीक है। एंगास्ट्रम किसका मात्रक है? तो ये दूरी का मात्रक है, ठीक है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर पाँच है, उपग्रह संचार के लिए कौन सा विद्युत चुंबकीय विकिरण प्रयुक्त किया जाता है? उपग्रह संचार के लिए कौन सा विद्युत चुंबकीय विकिरण प्रयुक्त किया जाता है? तो ये प्रयुक्त किया जाता है सूक्ष्म तरंग, ठीक है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कौन से भारतीय राज्य की अधिकतम सीमा म्यांमार से स्पर्श करती है? तो देखिए म्यांमार से अरुणाचल प्रदेश की अधिकतम सीमा जो है स्पर्श करती है, ठीक है।
अरुणाचल प्रदेश की अधिकतम सीमा जो है ये म्यांमार से स्पर्श करती है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर सात है, लंदन में संपन्न हुए गोलमेज सम्मेलन में भारतीय ईसाइयों का प्रतिनिधित्व किसने किया था? तो भारतीय ईसाइयों का प्रतिनिधित्व जो है के टी पाल ने किया था, ठीक है। और ये सम्मेलन कब हुआ था? तो ये 1930 में हुआ था, ठीक है। और इसकी अध्यक्षता जो है मतलब भारतीय ईसाइयों का प्रतिनिधित्व जो है ये के टी पाल ने किया था। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर आठ है, भारतवर्ष के विभाजन के समय ब्रिटिश भारत के निम्नलिखित में से किस एक प्रांत ने एक संयुक्त एवं स्वतंत्र अस्तित्व के लिए योजना सामने रखी? तो किस प्रांत ने रखी थी? तो ये पंजाब ने, ठीक है। भारतवर्ष के विभाजन के समय ब्रिटिश भारत के भारत के निम्नलिखित में से किस एक प्रांत ने एक संयुक्त एवं स्वतंत्र अस्तित्व के लिए योजना सामने रखी? पंजाब ने रखी थी। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर नाइन है, हड़प्पा संस्कृति की बहुसंख्यक मोहरे किससे निर्मित है? हड़प्पा संस्कृति की बहुसंख्यक मोहरे किससे निर्मित है? सेल खड़ी से निर्मित है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर दस है, जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ निम्नलिखित स्थानों में से मुख्यतः किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है वाराणसी से, ठीक है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर और भगवान पार्श्वनाथ की बात करें तो ये जैन धर्म के कौन से तीर्थंकर थे? तो ये तेईसवें तीर्थंकर, आपको याद रखना है। और चौबीसवें तीर्थंकर की बात करें तो महावीर जी थे, ठीक है, महावीर थे जो कि चौबीसवें तीर्थंकर थे और इनका जन्म जो है 540 ईसा पूर्व में हुआ था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, सुपर कंडक्टर ऐसे पदार्थ होते हैं जो विद्युत करंट के प्रवाह को न्यूनतम रोधिता देते हैं, ठीक है। सु, सुपर कंडक्टर ऐसे पदार्थ होते हैं जो विद्युत करंट के प्रवाह को न्यूनतम न्यूनतम रोधिता देते हैं, ठीक है। आंसर हो जाएगा option A. Question number twelve है, मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब किसने जीता है? तो मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब जो है हरनाज संधू ने जीता है, ठीक है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर तेरह है, रेगुर मिट्टी सबसे ज़्यादा है, तो सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में है। रेगुर मिट्टी को काली मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और रेगुर या फिर काली मिट्टी जो है ये कपास के उत्पादन के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी है, ठीक है, आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, मृदा क्षरण को रोका जा सकता है, तो देखिए मृदा क्षरण को वन रोपण से जो है रोका जा सकता है। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, निम्नलिखित में से किस प्रकार की मृदा जल धारण क्षमता सबसे कम होती है? तो जल धारण क्षमता सबसे कम जो है ये बलुई दोमट मृदा की होती है, ठीक है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इसके अलावा यदि जल धारण क्षमता सबसे अधिक पूछा जाए तो सबसे अधिक जो है मृ मृन्मय मृदा यानी जो चिकनी मिट्टी होती है उसकी होती है, ठीक है, सबसे अधिक जल धारण क्षमता होती है। और इस मिट्टी से जो है बर्तन, खिलौने और मूर्तियाँ बनाई जाती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, भूमध्य सागरीय क्षेत्र में भारी वर्षा कब होती है? तो भारी वर्षा जो है शीत ऋतु में होती है। ठीक है, आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है, वायुमंडल की कौन सी परत दूर संचार प्रणाली के लिए प्रयोग होती है? तो दूर संचार प्रणाली के लिए जो है ये आयन मंडल जो है प्रयोग होती है। ठीक है, आयन मंडल के लिए प्रयोग होती है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें। ठीक है, और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन कर दें। क्वेश्चन नंबर एटीन है, महासागर में महासागर में ऊंची जल तरंगें कैसे होती है? तो ऊंची जल तरंगें जो होती है तो ये चंद्रमा से होती है। ठीक है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, कौन सा शहर सिर्फ एक दिन के लिए भारत की राजधानी बनी? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन सा शहर सिर्फ एक दिन के लिए जो है भारत की राजधानी बनी थी? तो इसका नाम है इलाहाबाद। ठीक है, इलाहाबाद जो है ये सिर्फ एक दिन के लिए जो है भारत की राजधानी बनी थी। आंसर हो जाएगा option B. Question number twenty है, राज्यसभा का सभापति कौन है? तो राज्यसभा का सभापति उपराष्ट्रपति होते हैं। आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, प्रोटेम स्पीकर का कर्तव्य होता है। प्रोटेम स्पीकर का जो कर्तव्य होता है वो ए, मतलब प्रोटेम स्पीकर का कर्तव्य होता है सदस्यों को शपथ दिलाना। ठीक है, आंसर हो जाएगा option A, sorry B. Question number twenty two है, आपस में जुड़ी दो विद्युत आपस में जुड़ी दो आवेशित वस्तुओं के बीच विद्युत धारा नहीं प्रवाहित होती है यदि वे हों, तो देखिए यदि वे समान विभव पर हों। ठीक है, आपस में जुड़ी दो आवेशित वस्तुओं के बीच विद्युत धारा नहीं प्रवाहित होती है यदि वे हों तो समान विभव पर हो। ठीक है, आंसर हो जाएगा option D. Question number twenty three है, जब कोई तरंगे किसी दर्पण में से परिवर्तित होती है तो परिवर्तन आता है इसके, तो परिवर्तन जो है आता है इसके आयाम में। ठीक है, आंसर हो जाएगा option A. Question number twenty four है, समुद्र की सीपी किस कारण से सुनहरी दिखाई देती है? समुद्र की सीपी किस कारण से सुनहरी दिखाई देती है? तो ये ध्रुवण के कारण से सुनहरी दिखाई देती है। आंसर हो जाएगा सी। आकाश में होने वाले अग्रिम सूर्योदय एवं विलंबित सूर्यास्त किस घटना के कारण होते हैं? तो ये होते हैं सूर्य प्रकाश के अपवर्तन के कारण। ठीक है, आंसर हो जाएगा option B. Question number twenty six है, लार यानी सलाइवा निम्नलिखित में से किसके पाचन में सहयोग करती है? तो सलाइवा जो है ये स्टार्च के पाचन में सहयोग करती है। आंसर हो जाएगा option A. Question number twenty seven है, पारे का साधारणतया तापमापी यंत्रों में उपयोग किया जाता है क्योंकि इसकी विशेषता है। तो देखिए इसकी जो विशेषता है वो है उच्च संचालन शक्ति। ठीक है, पा, पारे का साधारणतया तापमापी यंत्रों में उपयोग किया जाता है क्योंकि इसकी विशेषता है उच्च संचालन शक्ति। ठीक है, आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, कांसा मिश्र धातु है तांबे और, तो कांसा जो है तांबा और टीन का मिश्र धातु है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के ध्वस्त होने के समय न्यूयॉर्क शहर में मेयर कौन थे? तो देखिए उस समय जो मेयर थे वो थे रूडी एलियानी। ठीक है, रूडी एलियानी उस समय मेयर थे। आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर तीस है, झांसी की रानी किसकी रचना है? तो देखिए झांसी की रानी ये सुभद्रा कुमारी चौहान की रचना है। आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, इग्नाइटेड माइंड्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए इस पुस्तक के लेखक हैं एपीजे अब्दुल कलाम। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, सौर सेलों में जिस समूह को एक निश्चित पैटर्न में एक साथ जोड़ दिया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो देखिए उसे कहते हैं सौर सेल पैनल। ठीक है, सौर सेलों में सौर सेलों के जिस समूह को एक निश्चित पैटर्न में एक साथ जोड़ दिया जाता है उसे क्या कहते हैं? सौर सेल पैनल। ठीक है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, भारत के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है? तो धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव जो है ये व्यक्त करता है भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है। ठीक है, भारत में राज्य का जो है कोई धर्म नहीं है, ये धर्म धर्मनिरपेक्ष का जो है इसका सही अर्थ है। ठीक है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया था? तो ये उन्नीस सौ छप्पन में किया गया था। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। राष्ट्रपति शासन अधिकतम लगाया जा सकता है, तो राष्ट्रपति शासन जो है अधिकतम तीन वर्षों तक जो है लगाया जा सकता है, तीन वर्षों के लिए। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। इसके अलावा भारतीय संविधान में कितने प्रकार के आपातकाल का प्रावधान है? तीन प्रकार के आपातकाल का प्रावधान है। पहला राष्ट्रीय आपातकाल जिसका उल्लेख जो है अनुच्छेद तीन सौ बावन में है। दूसरा राष्ट्रपति शासन और इसका उल्लेख अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में है। ठीक है, और तीसरा जो है वित्तीय आपातकाल, इसका उल्लेख जो है अनुच्छेद तीन सौ साठ में, आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, प्रिवेंटिव डिटेंशन के अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाकर रखा जा सकता है। तो इसके अंतर्गत जो है किसी व्यक्ति को ये तीन माह तक जो है बंदी बनाकर रखा जा सकता है। ठीक है, प्रिवेंटिव डिटेंशन के अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाकर रखा जा सकता है, तो ये तीन महीने तक। ठीक है, आंसर हो जाएगा बी। भारत में हिंदू समृद्धि दर निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है राष्ट्रीय आय से। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी।
संचाई बैटरियों में कौन सी धातु प्रयुक्त होती है? संचाई बैटरियों में कौन सी धातु प्रयुक्त होती है? तो ये प्रयुक्त होती है सीसा। आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, जब सितारा और बांसुरी एक ही स्वर बजाया जाए तो उनमें उत्पन्न ध्वनि का भेद किसके अंतर किसके अंतर के कारण किया जाता है? तो उसमें उत्पन्न ध्वनि का अंतर जो है, मतलब भेद जो है किसके कारण किया जाता है? तो ये किया जाता है केवल ध्वनि गुणवत्ता गुणता के कारण। ठीक है, आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार किसने किया था? तो ये बेकुरल ने किया था। करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, टरबाइन व डायनेमो से बिजली प्राप्त करने में किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं? तो ये मैकेनिकल ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। आंसर हो जाएगा सी। भारत में बचत भारत में बचत और पूंजी निर्माण की ऊंची दर होते हुए भी समृद्धि दर कम होने का कारण क्या है? तो कम होने का जो कारण है वो है ऊंची पूंजी उत्पाद अनुपात। ठीक है, ऊंची पूंजी उत्पाद उत्पाद अनुपात जो है ये समृद्धि दर कम होने का कारण है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। उन्नीस सौ उनचास में भारत सरकार द्वारा नियुक्त राष्ट्रीय आय समिति का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? तो राष्ट्रीय आय समिति के जो अध्यक्ष थे उन्नीस सौ उनचास में भारत सरकार द्वारा नियुक्त हुए तो पीसी महालनोबिस थे। ठीक है, आंसर हो जाएगा option B. Question number forty four है, राष्ट्रीय नियोजन में रोलिंग प्लान की अवधारणा लागू की गई थी। तो राष्ट्रीय नियोजन में रोलिंग प्लान की अवधारणा जो है ये लागू की गई थी जनता जनता सरकार के द्वारा। ठीक है, आंसर हो जाएगा option C. Question number forty five है, सैयद वंश का संस्थापक कौन था? तो सैयद वंश का संस्थापक खिज्र खां थे। ठीक है, आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, किसके सिक्कों पर बगदाद के अंतिम खलीफा का नाम स्वर सर्वप्रथम अंकित हुआ? किसके सिक्कों पर बगदाद के अंतिम खलीफा का नाम सर्वप्रथम अंकित हुआ? तो ये हुआ था इल्तुतमिश के सिक्कों पर। ठीक है, आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, दिल्ली सल्तनत की राजकीय भाषा क्या थी? तो इसकी राजकीय भाषा फारसी थी। आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली का लक्ष्य क्या है? तो देखिए इसका जो लक्ष्य है वो है गरीबों को खाद्य सुरक्षा उपलब्ध कराना। आंसर हो जाएगा option A. Question number forty nine है, मध्याह्न भोजन हेतु किसके द्वारा प्रबंध और वित्तीय व्यवस्था की जाती है? मध्याह्न मध्याह्न भोजन हेतु किसके द्वारा प्रबंध और वित्तीय व्यवस्था की जाती है? तो ये की जाती है मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा, ठीक है। आंसर हो जाएगा option D. Question number fifty है, भारत में सबसे पुराना जल विद्युत स्टेशन कौन सा है? भारत में सबसे पुराना जल विद्युत स्टेशन कौन सा है? तो सबसे पुराना है सिंदराबाग। आंसर हो जाएगा option D. Question number fifty one है, बलबन का वास्तविक नाम क्या था? तो बलबन का वास्तविक नाम बहाउद्दीन था। आंसर हो जाएगा डी। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, जब बेकिंग पाउडर में पानी मिलाया जाता है तो कौन सी गैस निकलती है? जब बेकिंग पाउडर में पानी मिलाया जाता है तो कौन सी गैस निकलती है? ऑप्शन है आपके पास ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन या फिर हाइड्रोजन, ठीक है। तो ये आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है, यदि आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ठीक है। और अपना स्कोर भी कमेंट में बताएं कि आप 52 क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन जो है सही कर पाएँ, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया रहेगा तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से ऑन कीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।